Hello student, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बिल्कुल live proof के साथ दिखाएंगे कि जो आप सभी के इस बार board exam ki copy चेक करने वाले जो टीचर है, जो एग्जामिनर है, जो आप सभी की बोर्ड की कॉपी को चेक कर रहे हैं, वो आप सभी के बोर्ड की कॉपी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की कॉपियों में वो तीन चीज़ें क्या है जिसे देख करके वो आप सभी को पूरे के पूरे फुल मार्क्स दे रहे हैं, पूरे नंबर दे रहे हैं, ठीक है। और वो तीन चीज़ें क्या है जो कुछ स्टूडेंट के द्वारा नहीं किया गया है उनकी कॉपी में, ठीक है, जिसके कारण जो एग्जामिनर है वो आप सभी के नंबर काट दे रहे हैं और कुछ स्टूडेंट को फेल भी कर दे रहे हैं।
तो यहाँ पे वो तीन चीज़ें क्या है जिसे देख करके जो एग्जामिनर है वो आप सभी को फुल मार्क्स दे रहे हैं, पूरे के पूरे नंबर दे रहे हैं।
तो जो आप सभी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की बोर्ड परीक्षा की कापियां होती वो सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में पूरी की पूरी कापियां चेक होती। यहाँ पे इस तरह से टीचर बैठ जाते हैं और उनको कापियां मिलती है board exam की और उनको पेपर मिलता है, उसी हिसाब से आंसर शीट भी मिलता है। उसी हिसाब से जो board exam के टीचर होते हैं जो कॉपी चेक करते हैं वो इसी तरह से करते हैं, ठीक है। और जो एग्जामिनर होते हैं वो आपकी कॉपी में सबसे पहले ये देखते हैं कि आप लोग किसी भी क्वेश्चन के आंसर लिखने से पहले आप लोग उस क्वेश्चन का नंबर डाले हो या नहीं, ठीक है। इस तरह से प्रश्नोत्तर संख्या अगर आप लोगों ने डालकर लिखा हुआ है तो यहाँ पे टीचर को कॉपी चेक करने में काफ़ी आसानी होती है और उसे पता चल जाता है कि ये जो क्वेश्चन का आंसर है वो इस क्वेश्चन का है, ठीक है। इससे टीचर क्या करता है, बिल्कुल जल्दी जल्दी आप सभी की कॉपियों को इस तरह से चेक करता चला जाता है, क्योंकि जो आप सभी के बोर्ड परीक्षा की कॉपी चेक करने वाले एग्जामिनर होते हैं वो आप सभी के board exam की कॉपियों में कभी भी एक एक शब्द को पढ़ करके आपके कॉपी को चेक नहीं करते, क्योंकि वो जितना कॉपी चेक करेंगे उनको उतने ही पैसे मिलते हैं। इसलिए जो टीचर होते हैं वो सिर्फ ये देखते हैं कि हाँ यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या डाला हुआ है, हाँ ये क्वेश्चन जो है लिखा हुआ है इसका आंसर, ठीक है। और वहाँ पे टीचर क्या करते
आप सभी को पूरे के पूरे नंबर देते चले जाते हैं, चाहे आप लोगों ने उस क्वेश्चन के आंसर में वहाँ पे अपने से बना बना कर ही क्यों ना लिखा हो, अपने टूटे फूटे शब्दों में क्यों ना लिखे हो या कोई ट्रिक का यूज़ करके क्यों ना लिखे हो, कभी भी टीचर आप सभी के पूरे के पूरे लाइन को नहीं पढ़ता है, क्योंकि जो टीचर एग्जामिनर होते हैं जो आपके board exam की कॉपियों को चेक करते हैं वो, वो जितने कॉपी को चेक करेंगे उनको उतने ही पैसे मिलते हैं। यानी अगर वो दस कॉपी को चेक करेंगे तो उनको दस कॉपी के पैसे मिलेंगे, ठीक है। इसलिए जो टीचर होते हैं वो काफ़ी जल्दीबाजी में आप सभी के board exam की कॉपियों को चेक करते हैं।
और जो स्टूडेंट इस तरह से लिखे हुए, अपने से बनाकर ही लिखे हुए, लेकिन काफ़ी सही तरीके से लिखे हुए, तो उन्हें टीचर जो है वो पूरे के पूरे नंबर दे रहे हैं। लेकिन कुछ स्टूडेंट है जो कि प्रश्नोत्तर संख्या भी नहीं डाले हुए हैं और अपनी कॉपी में किसी भी क्वेश्चन के आंसर को ट्रिक से भी नहीं लिखे हुए, नहीं बना करके लिखे हैं, इसके जगह पर वो आत्मकथ्या
गाना, शायरी, ठीक है, फालतू फालतू चीज़ों को वो लिख डाले हैं, जिससे टीचर की वहाँ पे ध्यान पड़ जाते हैं और टीचर काफ़ी गुस्से में हो जाते हैं और उनका वहाँ पे नंबर काट देते हैं या उन्हें फेल कर दिया जाता है। और देखिए टीचर कब फेल करते हैं, कुछ स्टूडेंट होते हैं जो कि कुछ भी नहीं लिखे हुए हैं, ठीक है, और अपनी कॉपी में क्या किए हैं कि पैसे को लगा दिए, सोच रहे हैं कि हाँ टीचर पैसे को देखेगा और पैसा लेने के बाद मुझे अच्छे नंबर दे देगा, मुझे पास कर देगा। तो देखिए हमने आप सभी को बताया कि जो आपकी कॉपियाँ चेक होती है वो काफ़ी निगरानी में चेक होती है, इसलिए देखिए टीचर आप सभी को एक भी नंबर एक्स्ट्रा नहीं देंगे। अगर आप लोगों ने पैसा रखा हुआ है, ठीक है, तो पहली बात कि टीचर आपको पैसे पर एक भी नंबर नहीं देते हैं, आपके पैसे ले लेते हैं। हाँ, अगर आप सभी लोग, ठीक है, यानी कि 33 नंबर पे 23 नंबर पे पास हो रहे हो और आप लोगों ने जैसे 31 नंबर पाया हुआ है या 21 नंबर पाया हुआ है, तो टीचर 2 नंबर अपने तरफ से दे करके आप सभी को पास मार्किंग दे देते हैं। पैसे रखने पर सिर्फ यही बेनिफिट होता है और ये नहीं कि आप सभी को टीचर भर भर के काफ़ी नंबर दे देते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसलिए देखिए आप लोग पैसा मत रखिए, आप लोग बना कर ही लिखिए किसी तरीके से, लेकिन आप लोग बना वगैरह करके लिखोगे तो आपको वहाँ पे नंबर मिलेंगे, ठीक है। पैसा रखने का आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसके नंबर आपको नहीं मिलते हैं। देखिए आप सभी को board exam ki copy में पैसा तभी रखना चाहिए जैसे आप लोग का हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया सब्जेक्ट, ठीक है, और आप सभी लोग पूरे के पूरे क्वेश्चन का आंसर काफ़ी अच्छे तरीके से लिखे हुए, लेकिन आप सभी की जो हैंड राइटिंग है वो काफ़ी पुअर है, काफ़ी ख़राब है, गंदी हैंड राइटिंग है। तो वहाँ पे अगर आप लोग अपनी कॉपी में पैसे रख देते हो तो टीचर आप सभी की हैंड राइटिंग की नंबर नहीं काटते, आपको पूरे के पूरे नंबर देकर टॉपर बना देते हैं। क्योंकि देखिए जो एग्जामिनर होते हैं जो आप सभी के board exam ki copy को चेक करते हैं वो आप सभी के कॉपी के सिर्फ फर्स्ट और सेकेंड पेज को ही काफ़ी अच्छे तरीके से देखते हैं, ठीक है। अगर आप लोग अपने फर्स्ट और सेकेंड पेज में ही इस तरह से कट क्रॉस किए हुए और यहाँ पे देखिए इस तरह से गंदी हैंड राइटिंग में लिखे हुए हो, तो इसी जगह से जब टीचर आप सभी को देखेंगे तो समझ जाएंगे कि आप लोग किस लेवल के स्टूडेंट हो, ठीक है, और आप सभी का नंबर यहाँ पे काट देंगे और आपको फेल कर देंगे, ठीक है। और अगर आपकी हैंड राइटिंग काफ़ी अच्छे तरीके से आप लोगों ने अपने फर्स्ट और सेकेंड पेज लिखे हो तो एग्जामिनर आपको देखते ही समझ जाएगा आपकी हैंड राइटिंग कि आप लोग एक अच्छे लेवल के स्टूडेंट हो और आपकी कॉपी को बिना मिलाए, ठीक है, इसी तरह से आपकी कॉपी को चेक करता चला जाता है और आपको पूरे के पूरे नंबर देते चले जाएंगे। और अगर आपको देखिए कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है, आप लोग सादा पेज छोड़े हो तो यहाँ पे आपको एग्जामिनर फेल कर दे रहे हैं। और अगर आप लोगों ने उसके बारे में कुछ भी लिखा है, बना बना कर ही लिखा है अपने टूटी फूटी शब्दों में, जो भी आप सभी को आता है, आप लोग को वो टॉपिक के बारे में थोड़ा बहुत भी पता है, आप लोग लिखे हो तो आपको एग्जामिनर पूरे के पूरे नंबर दे रहे हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए हम भी आप सभी की जो board exam ki copy है वो पिछले पाँच सालों से चेक कर रहे हैं और अगर ऐसे स्टूडेंट हैं जो ट्रिक से लिखे हुए, अपने से बनाकर लिखे हुए, तो उन्हें हम पूरे के पूरे नंबर देकर पास कर देते हैं। तो इस समय देखिए हम आप सभी के board exam की कॉपियों को डेली चेक करने जा रहे हैं और यहाँ पे हम आप सभी लोगों के लिए काफ़ी चुपके से यहाँ पे हमने वीडियो को ठीक है बना लिया है, क्योंकि वीडियो बनाने की यहाँ पे अलाउ नहीं है, तो इसलिए देखिए आप सभी लोगों के लिए हमने इतना किया। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और इसी तरह से आप सभी को और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए board exam से रिलेटेड तो आप लोग ज़रूर कमेंट।
तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। Thanks, all the very best, bye bye.